हर दिल को सुनाते हैं फर्मान महब्बत का प्यासा है बहुत प्यासा इंसां महब्बत का नाजरे नादाब मैं कश्वी शवाल इस्तगबाल करती हूँ आपके पसंदीदा प्रोग्राम गुफ्तगू में जैसा कि मैंने जिक्र किया फर्मान सीरिल के इस टाइटल सौंग के दो लाइन का तो फर्मान सीरिल एक ऐसा सीरिल था जिसके कुछ क्यारेक्टर अभी तक हमारे दिलों दिमाग में महफूज हैं जैसे कि इसके बड़े नवाब या फिर बेगम साहिबा या फिर एमन बीबी और एक खास क्यारेक्टर जो अपने चुल्बुले स्टाइल के लिए मशूर था और हमारे दिलों पर आज तक राज करता है जे हां बशारत नवाब तो नाजरीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बशारत नवाब याने की राजा बुंदेला साहब राजा साब इस्तगबाल है आपका गुफ्तकू में साब शुक्रिया सबसे पहले जानना चाहूंगे आपसे कि फर्मान सीरियल में जो आपका कैरेक्टर था बड़ा फनी सा और बहुत चुल्बूला शोख टाइप का था तो क्या आप रियल लाइफ में भी ऐसे ही है पता नहीं लेकिन वो तो कैरेक्टर था जो मुझे जिम्मेदारी दी गई थी अजिन एक्टर उसका मैंने वह खुबी कोशिश की के निर्वाह हो जाए जरसर फर्मान एक ऐसा सीरियल था जो बहुत हिंदुस्तान के उन लोगों ने मिलके बनाया था जो अपने अपने फील्ड में बहुत महारत हासिल कर गए हुए थी रजिया आप आने लिखा था और इसका आलमपना नाम का एक उपन्यास था जिस पर इसको बेश किया गया था और लेक टंडन जी उस जमाने के मशूर डिरेक्टर उन्होंने डिरेक्ट किया था और गुल आनन जी इसके प्रिडियूसर थे तो जो आप कह रही ही वह ऐसा कॉंबिनेशन बना कि वह अभी अब तक जैसे आप कहा रही ही लोगों को याद है और मुझे भी वह भूमिका करके मुझे लगता था कि मैंने जीवन की एक बड़ी खुलसूरा जिंदगी को एक छोटे से हिस्से में जी लिया अब वह चुल्बुला था या क्या था यह तो नहीं पता लेकिन वह मेरे दिल बड़े शरार्ते टाइप उसमें आप निजर आए हैं जो आप एमन बीबी को छिड़ते रहते हैं वक्त और अब उस वक्त उस उस सब्जेक्ट की और उसकी वह थी उसकी दरकार तो मैंने किया वह वैसे अपनी छिड़ पाउंगो किसी कोई मारेगा और मीटू में बंद कर जो रियल ने में वो कुमर राज प्रताफ सिंह बहादूर बुंदेला करके है शायद मैं भी कुछ गलत ही बोल रही है इतना लंबा नाम है ठीक बोल रहा आपने बीच में गाद्दू छोड़ दिया आपने तो वहाँ से लेकि राजा बुंदेला तक को जो सफर है मैं उसक एक परंपरा रही है कि पूरा नाम लिखा जाये बोला जाये पड़ा जाये जो की आम जिंदगी में ये संभाव नहीं है तो पहली फिल्म जब मुझे मिली तो हमारे डिरेक्टर शिपकुमार जी ते अलिगर के यही थे देदा मई के तो उन्होंने हमको बुलाया सेलेक्ट किया प्रतवी थेटर में हमारा नाटक देखा नाटक के बाद जब रोल के लिए उन्होंने तया किया तो असली नाम उन्होंने सुना तो बुले ओर नाम कहा जाएंगे तो बोले तू तो तया कर ले या तो ये नाम रहेगा या तू रहेगा अब जिन्दगी में पहला रोल मिल रहा था ही रो का उसवर तबाही पांके थे काम नहीं था भूख प्यास तो राद बर मैंने सुचा मैंने क्या किया जाए और वो वो सरनेम भी रखना था जरूरी जिसकी एक पहचान है बाप दादा ये कहते सला और कुछ किया नहीं किया अब तो ठीक है सले इनने नामी काट के गबा दिया तो वो बुंदेला रखके मैंने बागी सब काट कूट के सब का एक डंडा ले लिया तो राजा करके राजा कि बगः काम के बगः धाम के हम राजा हो गए और काम कर रहे हैं वह ऐसी कुछ वह बहुत खास नहीं थी इतना बडरा नाम करना बड़ा मुशक्ल है से थे हम आप बचल जैसे ही लोग कर सटे बाकी सब की यह सब हो गए नशडी में आपने पढ़ाई किया उसके बाद तो कैसा था माहूल वहां का जो था एक्टिंग आप सीख रहें क्या एक्टिंग आप सोच के आप आपने पर लाइन चुल लिया था है कि मुझे अक्टर ही बनना है नहीं मजबूरी थी मेरी क्या थी वो मजबूरी जीवन में नहीं यह सोचा और ना हमारे खांदान में किसी ने यह सब ने कभी सोचा और ने इसमें कभी गए एक उमर होती है आप शायद उसमें अभी हैं कि आप बगेर किसी वज़े के आपको जिन्दगी में हरा अदमी पर गुसा आता है आपको सिस्टम पे गुस्सा आता है लोगों पे गुस्सा आता है और आपको लगता है जो आप कर रहे हैं वही अच्छा है बागी सब लोग टाइम वेस्ट कर रहे हैं और अपनी लाइफ वेस्ट कर रहे हैं वो दोर मेरा भी था उन दोनों हम लोग थोड़ा सा पैसे वालों उस वक्त बड़े पॉपलर थे हमें बड़ा लगा कि लाल डेंगा के गुरुप में जाके नक्सलवाद के साथ जुलेंगे और समाज में सामानता लाएंगे वो यह ब्रहम था इस वाजे से घर में भी जगड़े हुए मार पिटाई हुई और एक रात हमें निकली लिये अच् मुझे नहीं पचा पाए गए या मैं लेलित्पुल को नहीं पचा पा रहा हुए तब हमारे एक परिवारी कुमित्रन है काया तेरी शकल भी अच्छी है आसा वासा भी लेता है और मैं योगा बड़ा अच्छा करता था तो उन्हों नहीं का दियोगा नाक से पानी वानी प खेर फिर हम बगेर स्कॉलर्शिप के दो लोग मेरे साथ ही रगवीर याद हो हम दो लोगों हम लोगों ने जॉइन किया एनसडी के बाद हमें इबराहीम अलकाई साब ने बहुत मदद किया उस जमाने में यहां की वो डिरेक्टर थे और जब हमने उनसे का कि मेरे पास तो सबस्क्राइब हमें जूट बोलना कि कोई बात ही नहीं क्यों से कहूं करक्रमी बनना हैं रंकरमी हम बनना ही नहीं चाह रहे थी के बाद पूना के बाद फिर वापस आए और फिर बॉंबे गए पार उपर वाले ने थोड़ी बहुत कुछ जाइश्क बना दी तो जो कुछ मिला तो कर लिया तो फिर घरवालों ने जब आपके पहले फिल्म रेखे शह साल तक ना उनको पता था मैं कहा हूं ना मुझे पता था कि घरवाले कैसे है तो छे साल आपने स्ट्रॉगल गया हाँ इसलिए कि हम में उस मकाम में भी नहीं था कि घरवालों को कह सकूँ कि मैं जिन्दा हूं और बहुत कुछ कर रहा हूं शर्मिंदा ही था क्योंकि कुछ करी नहीं रहा था पर एक नाटक का जब पहली बार र रेपेटरी कंपनी जोएन की तो उस वक्त तक हम राजा बुंदेला नहीं बने थी कुछ कि फिल्में नहीं मिली थी तो आरेस बुंदेला लिगता था तो उसमें रिव्यू हंदूस्तान में आया कि आरेस बुंदेला ने भी अपनी छोटी जी भूमिका उम्दा तरीके से निवाई तो मेरे पिताजी को उनके दोस्त ने का यार यह बुंदेला कौन है यह तो तिरह बेटा तो नहीं कहीं हमें भखोड़ा था तो उन्होंने का लिए चांस लेते हैं और फिर मेरे पिताजी अपने दोस्त के साथ यहां है तो एक बड़ा इंट्रेस्टिंग इसा है बंगलादेश के एक लड़की थी हमारे जीनत वो पलती थी वो आदे कपड़ों में रहती थी सिगरेट विगरेट वेस्टन कल्चर से बड़ी प्रिभावेती गेट पे वो ही मिली हमारे से एक साल जूनियर थी पिताजी ने पूछा कि आहां राजिंदर प्रताप सिंग ब पिताजी आये तब 6 साल बाद उनको लगा कि मैं जिन्दा हूँ महदूद हूँ फिर सुईकारा हमारे तो खंदान से लव हेट रिलेशन चलते रहे लव मेरेज कर ली उस पर भी विरोध हुआ हम बोर्न रेबेल जिसको कहते हैं ना पैदायशी बगर किसी वजह से उस केटेगरी में माने जाते हैं और फिर उपर वाले ने बहुत कुछ दिया अब घर वाले ने आपको एकसिप्ट कर लिया उसके बाद जाब उनके पास कोई चारा भी नहीं था पहली फिल्म तो आपक हैं लेकिन हाँ उनकी हर माबाप की यह बड़ा विच्छित्र है हमारे पूरे संसार की उसमें और खासकर हिंदुस्तान और इस अपने यह मुल्क में कि बच्चों से अंचाहे ऐसी उम्मीदें माबाप लगा लेते हैं जिनको बच्चों को पता ही नहीं होता है अब उन्हो प्रिवारों में होता है हमको इसलिए यह नए दौर में बड़ा सबक से बखा है मेरो दो बेटे हैं उन्होंने बगैर पूछे अपने अपने दुनिया चुनी एक निउजीलेंड चला गया एक उस्टेलिया चला गया अपने आप सब्जेक्ट सुने क्योंकि हमने उनसे बहुत जरूरी है आपके चैनल के माध्यम से भी मैं कही रहा हूँ कि माबाप को बच्चों को ऊससे वह उमीद मत रखें जो नहीं कर पाए कि आपका बेटा इसलिए करेगा वह अपनी चुआ इसका नहीं करेगा तो मेरे बाबा आपको वह कसक थी पर धीमे धीमे उन्हें लगा कि साथ इसने नाम खराब नहीं किया पैसे नहीं लिए फिर भी चार लोग इसको जानने लगे चलो अच्छे ही है तो उन्होंने फिर च्छाइस के एक न्यूजी लेंड में हैं वो साइंटेस्ट हैं अपनी पीएजडी कर रहा है और दूसरा बेटा भी ऑस्टेलिया से आया वो अनुराग बासू के असिस्टेंट हैं डारेक्टर के सब उन्हीं की च्छाइस है हमने कभी उनसे कुछ निका हमने नकभी उनसे उस तरह की उम्मीद की है और ना आगे भी है वो अपनी जिन्दगी जी है हमारा बस इतना है का खुश रहे मानवता और समाज को लेकर अपनी जिम्मेदारी समझें और खुश रहे सुश्मिता अजी साब की पहली मुलाकात कैसे हुए थी कोई यादगार लम्हा बजाती हूँ आप उसके वारें बताया अभी आपने खुद जिकर किया कि बहुत हंगामा हुआ था तो कुर्गुजार हूँ के उसके वजए से मेरे बच्चे पड़ लेखे गए और इस मकाम पर पहुंचे के वो आज अपनी जिन्दगी को लेकर फैसला कर रहे हैं मैं भगोडा रहा घर से भागा फिर जब पहली बार एक्टर इस्टेबलेश हुआ तो कंपनी खोल ली एक्टिंग बंद हो गई कंपनी जब ठीक ठाक चल रही थी छेसा सीरियल चल रहे थी कंपनी में प्रियास प्रोडक्शन में तो डारेक्टर बन गया कंपनी बैठेने लगी जब डिरेक्टर ठीक ठाक हो गया तो बंदिल कंडल अगराज का अंदूलन उठा लिया तो मैं अपने आपको अपनी तलास करता रहा लेकिन मेरी वाइफ ने शुक्र गुजार हूं उसका आप सब के सामने के उसने बच्चा और घ्रिश्ती समाली औ एक लायकत दी जिन्दगी जीने का उन्हर सिखाया और हर लम्हें उनके साथ तो यह आदास थे लेकिन हम एक प्ले कर रहे थे चंदनपूर की चंपावाई पहला प्ले था और एक था चीन की हंसीना मैंने बीबी चीन की हंसीना बनी थी और उन दुनों हसीना थी वो और मैं किसी जगह का राजकुमार था वह ऐसी दौर चला हसीना और राजकुमार का यहां आपकी देली से हैं पोस्ट ग्रेव जिप हैं नेशनल स्कूल आप ड्रामा से हैं लिखती हैं सुश्मिता मुखर जी बुंदिला उनका नाम है तो अब मैं जाना चाहूंगी अब फिल्मी दुनिया से बाहर निकलते हैं आपके पॉलिटिक्स का जो सफर है इसके वार जूद प्यासे हैं पंद्रा साल में तेरा बार वहां अकाल पड़ा है इस्ट्री उठा के देख लीजे आप चार जगह हम बिजली बनाते हैं फिर भी हम आठ गंसे से चे गंटी तक हमें बिजली मिलती हैं यह आकड़े हैं जो सरकार के हैं सड़ सट पृतिशत वहां से पल शिक्षा है जहां पे सब कुछ है जहां पे पन्ना में हिरे निकलते हैं सोना फासफोरस खरेज सब कुछ है वहां की दुर्दशा इतनी हैं कि आपको हम कहनी सकते केवल अब इत्यास तो सौरे और बहदरी के लिए बुदिलखन को याद करता था अब केवल भूकमरी गरीब और एक और कहावत है पानी पकड़ पलायन फट्टा और कट्टा इन पांच चीजों के लिए बुदिलखन मश्यूर है मैं पांच चीजों का पलायन 67% पानी है नहीं पकड़ एक हमारे याँ धंदा होता है किसी बिजनेसमेन को वहां से पकड़ के कहीं और देते हैं फिर बिरोध इस बात का है कि देश की आजादी के पहले मुगलकाल में भी बुदिलखंड सूबा था अपित्यास उठा ले अंग्रेजों के जमाने में था जहांसी की रानी ने कहा कि मैं अपना जहांसी नहीं दूँगी उस बुदिलखंड सूबे को आजादी के बाद 1947 में वर किसी से बताया गया ऐसी इस्तिती में ना आपने कहीं कोई गुणा भाव किया राजस का ना किपनी फिल्ड का ना आपके रोजगार का और उसको जब आपने दो भगों में बाटा तो वहां निश्यत ऐसी चीजने शुरू हुए जो जो वहां के लिए ठीक नहीं थी और जो पॉलिटिकल वहां का जो रिपर्जेंटेटिव थे वो सामंत बादी थे राजा रजवालोई थे उनी को अंग्रेज चोड़ गया वही चुनाओं में जीतते गए तो वो जो डेवलप्मेंट जो दूसरी छेत्रों का हुआ पंजाब का खेरला का महराष्ट का वो डेवलप का शिवालवडादी की संस्कृती खतम हुरे है उसकी भाशा को रही है वह आपको तो हम बुनिल घृड़नी में बूलके दिखा दें जब किसी भी समाज की, किसी भी समधाय की भाषा, संस्कृति और पहनावा खतम हो जाए तो वो बिलुप्त हो जाता है, वो मर जाता है, हमारा कहना है कि इस संस्कृति को मनने मत दीजे, हमारे यहां तुलसिदास जी हुए है, हमारे यहां वेद व्यास हुए है, हमारे यहां रसकान हु हुए हैं हमारे यहां गाःवान हुए हैं हमारे ध्यान चंद हुए है फीर भी हम अपने नाम को थरस रहे हैं उस ही शिर्टी में मैं संल्दूलन से जोड़ा हूँ मेरा राजनेतिक जोकसफर है वो केवल बुंदेलखण को लेकर है बुंदेलखंट को लेकर मेरी प्राथमिता है और उसी के लिए मैं काम कर रहा हूँ जैसे कि आपने बताया कि बंदेल खंट हर चीर से पीछे ही है तो आपको बहुत चालेंज आते होंगे समस्यां तो हैं कोई भी व्यवस्तेत आदमी यह नहीं चाहेगा एक दुकान कहीं किसी की लगी हुई है और बगल में आके कोई दूसरी दुकान खोल दे तो बगल वाला तो नहीं चाहेगा ना कि इसकी दुकान भी चले यही हमारे चित्र का हमारा पॉलिटिकल लीडर किसी न चोटे राजियों के खिलाब हैं वो कहते हि चोटे राज कि यह बड़ा राज रहना चाहिए बड़ा राज आप सोचे एक सो पच्चीस करोल हिंदुस्तान की है पच्चीस से लेके 27 करोल की आबादी के वल उत्तर प्रदेश की है है आप कैसे समालेगी इतना बड़ा सब जगे से एक ठीक ठका और रुता है और लोग अपने आप में जोड़े रहते हैं हम जब अंदुलन के लिए निकले तब से लेखे आज तक हम जनता की सहमती नहीं बना पाए क्योंकि जनता पेट के नीचे सोच ही नहीं रही पेट तक ही सोच रही ना पेट के उपर सोच र बात हुई है वो भी इसके लिए सोचते हैं के बुनिल खंड विधर और पूर्वांचल को एक अलग राज का दर्जा देंगे तो शायद संब्रिद्दी और होगी लोगों के साथ नयाय होगा दो आपको छोटे आंकले दे कर मैं इस पॉइंट को कदम करूंगा ललित्पूर एक जगह है जहाँ पर एक बांध बना। उस जगह पर बांध बना वहीं और उसमें बिजली बन रही है वहाँ का पानी अब हो आवा वहाँ की जमीन और उस शहर को एक मेगाबाट बिजली नहीं मिलती, दूसरी जगह, जहांसी के पास गाओं है चम्रवगा, वहाँ एक बांद बना है, छे साल हो गए उसको बांद को बने हुए, उस गाओं में पानी पीने की, चम्रवगा आपको मेंशन कर रहा हूँ, तरा ही तरा ही है उस ग के खाने हैं, 35,000 करोड पर यर संट्रल गवर्मेंट लेती है, 17,000 करोड इस्टेट गवर्मेंट लेती है, और पन्ना की महला पूरे दिन लकड़ी बीनती है, तब उसको 60-70 रुपे मिलते हैं, अगर घर में कोई नहीं है, और वो बाजार में बेज के आती ता अपने हैं, जहां पन्ना निकाल रहे हैं, वहां उस शेर की दुरताशा देख लिजए, हमारा यहीं मतलब है, हम कोई विद्रोई नहीं कर रहे हैं, लेकिन का अपनी बात तो कहें नहीं हैं, विरोध तो कर सकते हैं, आवास तो उठा सकते हैं, तो उस आवास में मैं साथ हूँँ और बुंदेल खंड मेरा आप जो कहते हैं आप प्रार्थिक मिता या मेरे उसमें पहल में सबसे नमबर बने है खजराह फिल्म फिस्टिवल की शुरुआत आपने की थे तो यह दिमाग में आपके कैसे आए क्योंकि मतलब बहुत जादा डेवलप्ड एरिया वो नहीं है बुंदेल खंड है आसपास के जो इसके लाके हैं लेकिन आपने खजराह फिल्म फिस्टिवल की नीव रखी जी और माशालला उपर वाले का यह वो रहा कि हम पिलकुल सक्सेस्फुली उसको करते रहे वो खामयाब हुए क्या था हमने कहा ना कि कल्चर खतम हो रहा था हमारी संस्कृति मर रही थी लोग कलाएं मर रही थी एकीस साल पहले बुनेल खंड की लोग कलाओं को एक सम्मिलन हुआ हम लोगों को यह मैं उसमें नहीं था पड़ा जो मैंने हम लोगों को लगा कि तीन से ज्यादा लोग कलाएं नहीं आएंगी लेकिन 43 लोग कलाएं उसमें थी जब मैंने यह पड़ा तो मुझे लगा कि इनको जिन्दा करने के लिए मुझे कुछ न कुछ जो उपर वाले न मैं लगा कि खजराहू इंटरनेशनली नोन है, वर्ल्ड हरिटेज में भी तीसरे चौते नंबर पे है, खजराहू को किसी के साथ जूड़ा जाए, खजराहू इंटरनेशनली फ्राइट पे भी है, ट्रेंड में भी है, सिनेमा एक ऐसी चीज है जिससे हार आदमी जुड़ना चाहता है, as an actor, as a director, as a writer, whatever, सिनेमा में पैसा भी है, glamour भी है, और वो सुकसुदा हैं जिसको आदमी देखता है, तो हमने का, क्यो ना फिल्म फेस्टिबल वहां किया जाए, यह मद्धिप्रदेश सरकार को हमने अपनी अरजी दी, तो मद्धिप्रदेश सरकार ने का, यार खजराओ नहीं हम कर सकते हैं, खजराओ फिल्म फेस्टिबल तुम इंदौर में कर लो, या बोपाल में कर लो, तुम मैंने का, इसका क्या ओचित होगा, भई कि खजराओ फिल्म फेस्टिबल बोपाल में हो रहा है, हमने का, सर, उसमें दो-तिन आई-स ओफिसर हमारे लिए और उन पर LED लगा के सरवर लगा के पिक्चरें दिखाएं तो कोई नहीं गुसा हम इतने भेंगर फेलियर रहे शाम को हमारा जो लिए अर्दास लेकर गए करना है तो नहीं भई बड़ा फेलियर था और आपने क्या कर दिया ना कटवा दी एक नहीं आया कोई देखने मुझे भी लगा है यह यह तो हुआ है तो फिर हम गाओं में आये हमने का सर एक पार टाम दीजिए गाओं गाओं गया मैंने का भई हम से तुमारे लिए फिल्में लेकर आए बंबई से हम कलाकार लेकर आए जो आप पीछे दिखा रहे हैं सब उदरी के मुझे सेच में लगा मैंने का यार फाइव स्टार होटल में तो करीब अल आदमी जाए गरी वो तो वैसे वाच में नहीं मार के भगा देगा और फिर भी जानकारी के लिए हम बारा टप्रा टॉकीज लगाते हैं माशाआला और ऐसे टूटके गरे लोग हमने बिलकुल टप्रा टॉकीज बनाए लाक दो लाक की लाकत से उसमें में बाकाईधा साउंड प्रूफ एलेडी लगाए सर्वर लगाया लोकल फिल्में दिखाते हैं इं रेडिकल कैम्प लगाए और इसे रिलेटेट वें भी दिखा रहे हमने ट्बैको को लेकर कैंसर को ब्रेस्ट कैंसर को लेकर पैड को लेकर उस्दैनों कि शर्कमार के फिल्म आई थी तब हम ने उस में उसको बना था अपना एक थी Watch व Queensland के लिए रखा और बाहर से जितनी भी सेलेबरिटी आये शेकर कपूर, अनपमखेर, जैकी शरॉफ वगरे हम सब को इस टप्राटों की समें ले जाते थे के लोकल लोगों की भी फिल्में देखे आप ये आपकी फिल्में देख रहे हैं ये तो पैसा दे के देखते हैं आप कम से कम मुफ़त में देखे and it became so hit वहाँ का हर आदमी जो फिल्म बनाता हूँ इतना खुश हुआ कि पहली बार उसको इतने बड़े-बड़े स्टारों से देखने को मिला मिलने का मोका मिला और दूसरी उनकी फिल्में उन्होंने देखी तो दूसरा हम सिनेमा को डिसेंट्रलाइज करना चाह रहे थे हम बॉम्बे से बहाल लाना चाह रहे थे तो खजरा हो किया, और्चा किया अब हम चित्रकूट में कर रहे हैं और चंदेरी में कर रहे हैं इस तरह से छोटे-छोटे फ्रेस्ट होएं आपने इतनी सारी में बाते बते चलते चलते मैं आपसे कहूंगी कि आप अपनी बंदेली जबान में हमारे डीडी उर्दू के नाजरेन के लिए एक अच्छा सा पैगाम दे एक तो ये पहली लाइन हिंदी में बोल देता हूँ उर्दू इतनी खुब्सूरे जबान है अगर ये हिंदुस्तान से चली गई तो आप ये मान के चलिए इस मुल्क से एक कल्चर खत्म हो जाएगा इसमें इतनी मिठास है इतने इसमें इतना अपनत है और मैं एनसडी से पड़ा लिखा हूँ बाहर FTI से भी पड़ा लिखा हूँ कम से कम अपनी बोल्चाल की भाषा में प्योर उर्दू भले ही न बोले लेकिन इसको वैसे न करें कि इसको किसी भी रूप में अगर किसी से आपकी नराजी है किसी मजहब से किसी के उस से तो इस भाषा पर अपना गुसा ना निकालें और हम बुनिल खंडी में जा कहें देद के भाईया इचैनल पर आके हमें बड़ो अच्छो लगो हमने तुमाए दुक दर्द बुनिल खंडीयों के आप लोग उनको सुना दे अब आप लोग उनको अगर लगे के बुनिल खंड पर तरस होना चाहिए बुनिल खंड पर कच्छो आप लोगों की ओर से मालम अलामत होना चाहिए तो एक बार ध्यान देवी की करपा कर भी हम पूरे पांच करूर के बुनिल खंड वासी आपके आभारी रहेंगे जै जै बहुत बहुत शुकरिया मेरा दिल नहीं कर रहा है कि इस प्रोग्राम को मैं यहीं खद्म करूँ मेरा दिल कर मैं आप से और बाते करूँ लेकिन वक्त अतना जालिम है कि हमारे और आपके बीच में आहीं गया तो नाजरेन हम बात कर रहे हैं राजा बुंदेला जैसे काम्याब शक्स से जो कि एक अच्छे अभिनेता और साथ ही साथ बहुत अच्छे नेता भी है मुझे यकीन है कि आपको आज का शोब पसंद आया होगा अगले हफते फिराऊंगे एक नई शक्सित के साथ फे लाल मुझे मेरी पूरी टीम को दीजे इजाजत अलाहाफेज झाल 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 झाल